हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास ट्वेल्थ फ्लेमिंगो बुक का chapter number six poets and pancake का एक क्वेश्चन यहाँ पर कवर करेंगे और ये क्वेश्चन जो है आपका टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है और आपसे ये वाला जो क्वेश्चन है फोर या फाइव मार्क्स में पूछा जा सकता है। तो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन है, what do you understand about the author's literary inclinations from the account. कि आप जो इस चैप्टर का ऑथर है अशोका मित्रन, उनका साहित्य के प्रति कुछ झुकाव था, तो आप ऐसा किस तरीके से समझ सकते हैं। तो आंसर है the author Ashokamitran was a intelligent man. की जो ऑथर हैं अशोका मित्रन, ये एक बहुत बुद्धिमान व्यक्ति थे। His job was collecting and maintaining the newspaper clippings of movies and other articles. और इनका काम क्या था जेमिनी स्टूडियो में स्टूडेंट्स, कि ये न्यूज़पेपर और जो मैगजीन्स हुआ करती थी कि जिसमें नए नए आर्टिकल्स होते थे, किसी मूवीज़ के बारे में कोई रिव्यू वगैरह होते थे, तो उनकी ये कटिंग किया करते थे और कटिंग करके उसके रिकॉर्ड को पूरे मेंटेन किया करते थे। तो इनका कार्य जेमिनी स्टूडियो में सिर्फ और सिर्फ इतना ही था। He used to do his job very responsibility, but everyone in Gemini Studio felt that his work was worth nothing. अब उनकी जो ये जॉब थी ये बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदारी भरी थी और वो अपनी जॉब को बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ पूरा भी किया करते थे। लेकिन जेमिनी स्टूडियो में हर व्यक्ति का क्या सोचना था स्टूडेंट्स, वो ये सोचता था कि इनकी जो ये काम करते हैं इसकी कोई भी कीमत नहीं है और ये एक बड़ा ही यूजलेस काम करते हैं जो कि ना काम करने के बराबर ही है। According to them there was no hard work in doing this work and they thought that he was getting free salary in Gemini Studio. अब उनके अनुसार वो क्या सोचते थे कि जो ये काम अशोका मित्रन करते हैं स्टूडियो में बैठकर, तो इस काम में तो कोई भी मेहनत नहीं लगती है और उनका ऐसा सोचना था कि ये जेमिनी स्टूडियो में बिल्कुल फ्री की सैलरी को ले रहे हैं, यानी कि बिना मेहनत किए ये बेकार की सैलरी जेमिनी स्टूडियो में ले रहे हैं, तो इनके काम को बिल्कुल वर्थलेस यहाँ पर समझा जाता था कि उसके काम का कोई मूल्य नहीं है। He did not have much money in his pocket. अब ये अपनी पॉकेट में बहुत ज़्यादा इनके पैसे नहीं होते थे क्योंकि पैसे की हमेशा इनके पास थोड़ी शॉर्टेज रहा करती थी। Yet whenever he found any literary books for less money he immediately bought it. और इसी वजह से जब भी इन्हें कोई साहित्यिक बुक बहुत कम पैसों में मिला करती थी ये तो तुरंत उसे खरीद लिया करते थे। This tells us that he had a lot of interest in literature. और ये बात हमें क्या बताती है स्टूडेंट्स, ये बात हमें बताती है कि इनका साहित्य के प्रति बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट था। पैसे ना होने के बावजूद भी ये थोड़े बहुत अमाउंट में अगर इन्हें कुछ बुक मिलती थी तो ये उसको ख़रीदा करते थे और पढ़ा करते थे। He was an intellectual person. अब ये एक बहुत ही ज़्यादा बुद्धिजीवी व्यक्ति थे। And often use to increase his knowledge from books. और अक्सर ये क्या किया करते थे कि अपनी नॉलेज को हमेशा इंक्रीज़ किया करते थे बुक्स से। बुक्स पढ़ते रहते थे और अपने ज्ञान को आगे बढ़ाते रहते थे। And it was always his endeavour that how he could bring improvement in his literary writing. और वो हमेशा ही ये कोशिश करते रहते थे कि किस तरीके से उनका ज्ञान बढ़े और वो जो साहित्यिक राइटिंग क्या करते हैं उसमें उनकी इम्प्रूवमेंट हो। तो वो जो साहित्यिक लेख लिखा करते थे तो वो हमेशा अपनी नई नई नॉलेज को गेन किया करते थे और उनकी कोशिश यही रहती थी कि जो भी वो लेख लिखें, जो भी वो आर्टिकल लिखें साहित्य के ऊपर, तो वो इतने अच्छे हों कि पीपल इनकी तरफ अट्रैक्ट हो सकें। तो इसमें वो लगातार इम्प्रूवमेंट किया करते थे। The author would pick up 50 paisas copies of journals from the footpath. और फुटपाथ पे जो ये बुक्स बिका करती थी तो ये 50 पैसे की कॉपीज़ को वहाँ से पिकअप किया करते थे। And took part in the poetry writing competition. और उसके बाद वो जो पोइट्री राइटिंग कंपटीशन होता था इसमें भी वो भाग हमेशा लिया करते थे। He actually read essays the God who failed to know more about the poet Stephen Spender. तो ऐसे ही एक बार उनको फुटपाथ पर एक बुक मिली द गॉड हू फेल्ड, और उसने कम पैसों में इस बुक को ख़रीदा और इसी बुक के अंदर एक ऐसे स्टीफन स्पेंडर का भी था, उसी पोएट का जो कि जेमिनी स्टूडियो में विजिट जिसने किया था और उस वक्त किसी ने भी उसको पहचाना नहीं था। और जब उन्होंने इस बुक को पढ़ा और तब उन्हें ये पता लगा कि एक्चुअली में वो जो इंग्लिश मैन उनके जेमिनी स्टूडियो में आया था तो वो स्टीफन स्पेंडर था और वो एक पोएट था। All these are evidence that he had some literary taste. और ये सारे के सारे एविडेंस हमें क्या बताते हैं कि वो साहित्य के प्रति अपना रुझान रखते थे, साहित्य में उनकी रुचि थी और वो साहित्य के बारे में ही बुक्स पढ़ना चाहते थे और उसके ऊपर नए नए आर्टिकल्स वो लिखना चाहते थे। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.